नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है sumit rathi और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जिसका नाम है EduRathi। आप सबका स्वागत है। बात करते हैं दोस्तों आज के करंट अफेयर की। यार दोस्तों माफ़ी चाहूँगा सबसे पहले तो इंटरनेट का यार बड़ा लफड़ा चल रहा है, मतलब कैसे कैसे जुगाड़ करके वीडियो डालनी पड़ रही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे सेशन की। सबसे पहले दोस्तों हमारा Telegram channel T dot M E slash Sumit Rathi official, इसको प्लीज़ आप फॉलो कर लीजिएगा। अगर आप किसी और टेलीग्राम चैनल पे हैं तो वहां से हटना है आपको, यहां पे जुड़ना है, because this is the official Telegram channel जो अभी है हमारा। ठीक है, आज का जो पहला टॉपिक है शुरुआत हम करते हैं इसी से, government allowed donor egg and sperm in the surrogacy. दोस्तों एक कहानी मैं तुम्हें थोड़ा सा समझाना चाहूंगा, इस मुद्दे के बारे में बताना चाहूंगा, बट सबसे पहले बता दूं मैं जी एस पेपर दो इंडियन पॉलिटी और गवर्नेंस से संबंधित मुद्दा है, क्योंकि सरकार ने कुछ पॉलिसीज में बदलाव किया है, कुछ चेंज किया है। ठीक है, government allows donor egg and sperm in the surrogacy, ये बेसिक हमारा टॉपिक है जिसको हम डिस्कस करेंगे। देखो दोस्तों, हमारे यहाँ पे सेरोगेसी एक्ट दो हज़ार इक्कीस में आया था और जब सेरोगेसी एक्ट आया था उस समय सरकार ने एक कानून बनाया था, नियम बनाया था कि सेरोगेसी अलाउड है, लेकिन उसमें कुछ कंडीशंस हैं, और कंडीशंस एक यही थी कि जो डोनर एग या स्पर्म है आप उसका यूज नहीं कर सकते। ठीक है भाई, जो हस्बैंड वाइफ है जो सेरोगेसी के माध्यम से बच्चा पैदा कराना चाहते हैं वो अपना ही एग और स्पर्म जो है वो यूज करेंगे। बट उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के पास ना बहुत सारी पिटिशंस आने लगी, बहुत सारी इंक्वायरी आई। सब लोग सुप्रीम कोर्ट को लिख रहे थे कि यार अगर मान लो कोई कंडीशंस हो, भाई हस्बैंड वाइफ जो है वो सेरोगेट मदर तो ढूंढ लेंगे, चलो ठीक है उनके रिलेशन में उसकी भी कंडीशन है, लेकिन what if कि दोनों में से मेडिकली कोई एक अनफिट हो तो वो बच्चा पैदा कर ही नहीं पाएंगे, है ना। तो उस केस में तो डोनर की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। इस बात का संज्ञान लेते, इस बात को एक्सेप्ट करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक लेडी को अलाउ किया था, लेकिन बाद में देखा कि ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनको सेम प्रॉब्लम होगी, तो उसके चलते अब सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया है। ठीक है, अब ये सरकार ने भी नोटिफिकेशन दे दी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया है कि भैया आप एक काम करो, जो एग और स्पर्म है ना उसको डोनेट किए हुए एग और स्पर्म को आप यूज कर सकते हो, ठीक है, सेरोगेसी के अंदर। तो यही आज हम पढ़ेंगे। ऑल्दो सरकार की डेफिनेशन आई, उन्होंने अभी यही कहा है कि देखो सबसे पहली बात तो यह है कि यूज करना है तुम्हें अपना ही, सेरोगेट मदर है जो पार्टनर है, जो कपल है, जो सेरोगेसी के माध्यम से बच्चा पैदा करना चाहते हैं, उनको ध्यान रखना है दोस्तों क्या कि मदर और जो फादर है उन्हीं के एग और स्पर्म को यूज किया जाए। बट मान लो एक अनफिट है किसी भी प्रकार से, तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो ऑफिस है वो इस बात की लिखित में सूचना जारी करेगा कि भाई एक इनमें से अनफिट है और मेडिकल कंडीशन के चलते इनको ये रूट लेना पड़ रहा है, तो ही अलाउड है। अब मान लो दोनों के दोनों हस्बैंड और वाइफ दोनों ही मान लो इनफर्टाइल हो, ऐसे केस में क्या होगा? ऐसे केस में वो सेरोगेसी के माध्यम से बच्चा पैदा नहीं कर सकते। प्यारे बच्चों, सेरोगेसी एक ऐसी प्रथा है भारत के अंदर में जो बहुत सदियों से चली आ रही थी। लीगल था भारत में सेरोगेसी से बच्चा पैदा करना और करवाना, लेकिन उसके बाद में दोस्तों ये सेरोगेसी टूरिज्म के रूप में इतना बढ़ा इतना बढ़ा कि भारत के अंदर में इलीगल और अनरेगुलेटेड सेरोगेसी होने लगी। उसी के चलते सरकार को दो हज़ार इक्कीस में कानून बनाने पड़े, जिसके तहत सरकार ने कई सारे महत्वपूर्ण कदम उठाए, जिसकी वजह से सेरोगेसी आगे ना बढ़े, ठीक है, इलीगल और अनरेगुलेटेड सेरोगेसी ना हो, और साथ साथ में दोस्तों जो महिला सेरोगेट मदर है उसके राइट्स को भी क्या किया जाए दोस्तों, प्रोटेक्ट किया जाए। तो चलिए इस पूरे मुद्दे पे बात करते हैं। जी एस पेपर दो इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस से संबंधित ये मुद्दा है। जैसे मैंने बताया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो सेरोगेसी रेगुलेशन रूल दो हज़ार बाईस है उसको अमेंड कर दिया है, उसमें बदलाव कर दिया है। And they allow use of donor gametes, जो डोनर है उसके गैमेट्स को यूज करने की यहां पे अनुमति दे दी है। मतलब जो एग सेल्स और जो स्पर्म है वो यूज किए जा सकते हैं फ्रॉम the donor, ठीक है। कब? यदि एक पार्टनर जो है वो मेडिकली अनफिट हो, फर्टाइल ना हो, तो वो फिर डोनर जो है उनसे जो चीज है, डोनर से जो एग या स्पर्म है वो ले सकता है। अब ये मुद्दा देखो कहां से उठा। सुप्रीम कोर्ट जो है ना, उसने क्या किया था दोस्तों, अभी after notification of March fourteen last year, rule सात of surrogacy act said couple undergoing surrogacy must use own egg and sperm. ये बात है दोस्तों, ठीक है। लेकिन उसके बाद में मैंने बताया सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी याचिका आ गई हैं, बहुत सारी याचिका आ गई। Supreme Court was flooded with petition from womens after it granted relief to one women and prima facie found fault under the rule seven. मतलब एक महिला को इसमें सुप्रीम कोर्ट ने रिलैक्सेशन दिया था, उसके बाद सब टूट पड़े कि भाई हमें भी दो, हमें भी दो। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने रियलाइज किया कि यार है ये मुद्दा तो है और इसको एक दूसरी अप्रोच से देखना पड़ेगा, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया। और उसके बाद सरकार ने भी सेरोगेसी रेगुलेशन रूल दो हज़ार बाईस को अमेंड कर दिया है, इसमें संशोधन कर दिया है। दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा, हमारा जो ये सेरोगेसी रेगुलेशन एक्ट था दो हज़ार इक्कीस में जो आया था, इसके क्या की प्रोविजन थे, मुख्य बातें क्या थी। तो सबसे पहली बात, इसने प्रयास किया था कि भारत के अंदर में जो सेरोगेसी जो लीगल है उसको रेगुलेट किया जाए, ठीक है। जैसे मेडिकल टूरिज्म है, ऐसे सेरोगेसी टूरिज्म ना हो कि विदेश से लोग आ रहे हैं बच्चा पैदा करके इंडिया में जा रहे हैं, ठीक है। उसको रोकने के लिए दोस्तों ये कानून पास हुआ था। दोस्तों इसके अंदर सबसे पहला काम क्या किया कि कमर्शियल सेरोगेसी जो है उसको बंद किया और ऑल्टुरिस्ट सेरोगेसी को क्या किया इन्होंने, बढ़ावा दिया।
कमर्शियल का मतलब क्या होता है दोस्तों, जो व्यवसाय प्योर प्रॉफिट के लिए किया जाए उसको बंद कर दिया गया कि नहीं। प्योर प्रॉफिट मोटिव से आप किसी भी प्रकार का क्या नहीं करोगे, कोई भी सरोगेसी परफॉर्म नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ ऑल्टुरिस्टिक सरोगेसी होगी। यहां पर परोपकारी सरोगेसी की यहां पे अनुमति दी गई है दोस्तों। सरोगेसी जो है it is allowed under certain condition. Conditions क्या थी? पहला, it must be for intending couple with proven infertility. ये बात आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखनी है। जिसमें सिद्ध बांझपन हो, मतलब नहीं हो सकता जिस कपल का, वो ही ये क्या कर सकते हैं दोस्तों, इन सेरोगेसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल्टुरिस्टिक होगी, कमर्शियल पर्पस से नहीं होगी। ऐसा नहीं कि कोई महिला है वो पैसा ले रही है और बार बार वो दूसरों का बच्चा पैदा कर रही है, तो ये नहीं होगा, है ना। ऑल्टुरिस्टिक पर्पस से हो सकता है, यानी कि परोपकार, किसी का भला करने के लिए। उसके लिए भी कंडीशन है, जो महिला किसी दूसरे का बच्चा पैदा करेगी दोस्तों तो वो भी कुछ कंडीशन है। पहला, वो शादीशुदा होनी चाहिए, उन्हीं की ब्लड रिलेशंस में होनी चाहिए, उनके मतलब रिलेशन में हो, ये सारी कंडीशन थी दोस्तों। It must not involve producing child for sale, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है कि जो बच्चा पैदा हो वो बेचने के लिए ना हो, ना प्रोस्टिट्यूशन में हो और ना ही किसी प्रकार का उसके साथ अलग प्रकार से एक्सप्लॉइटेशन हो, बिक्री, वैश्यावृत्ति या शोषण के लिए उस बच्चे को पैदा करना, ये सब शामिल था उसमें। It may be permitted for specific conditions और disease as specified by the regulations. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या था? कोई भी महिला अगर सेरोगेट मदर बनना चाहती है तो what should be the criteria? अगर दूसरे का बच्चा पैदा करना चाह रही है सेरोगेसी पे तो उसकी कुछ कंडीशंस रखी गई। कंडीशन पहला क्या था, he she should be a close relative to the intending couple. भाई जो बच्चा पैदा करना चाह रहे हैं वो उनके बहुत ही करीबी रिश्तेदार होनी चाहिए। दूसरी बात, वो मैरिड होनी चाहिए और खुद का एक बच्चा होना चाहिए उसका, ठीक है। एज जो है पच्चीस से पैंतीस साल के बीच में हो दोस्तों। पहले इससे पहले उसने सरोगेट मदर वो कभी ना बनी हो, ठीक है। उसके पास एक सर्टिफिकेट हो जिसमें वो ये प्रमाण हो कि वो मेडिकली और साइकोलॉजिकली एकदम फिट है, उस पर मतलब किसी प्रकार की मनोवैज्ञानिक बीमारी उसको नहीं है और कोई फिजिकल बीमारी उसको नहीं है, तभी वो सेरोगेसी जो है सरोगेट मदर बन सकती है। Additionally the surrogate mother can not provide her own gametes for the surrogacy. ये भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो माँ दूसरों के लिए बच्चा पैदा करती है दोस्तों, अपनी कोख का इस्तेमाल करती है, वो अपना एग यूज नहीं कर सकती, ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में दोस्तों जो भी क्लिनिक सेरोगेसी परफॉर्म करते हैं, सरकार ने मैंडेटरी किया कि भैया आप रजिस्टर कराओगे, बिना रजिस्ट्रेशन जो है आप सेरोगेसी परफॉर्म नहीं करोगे, ठीक है। They are prohibiting conducting surrogacy procedure without registration from the appropriate authority. पहले आप रजिस्टर कराओ, जब रजिस्टर आप हो जाओगे उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप ये प्रैक्टिस को आगे बढ़ कर, मतलब ये प्रैक्टिस जो है इसमें आप इन्वॉल्व हो सकते हो। National and state surrogacy board दोस्तों ये भी किया गया, राष्ट्रीय स्तर पर और नेशनल स्तर पर अलग अलग बोर्ड की स्थापना हुई ताकि इसको सेरोगेसी को रेगुलेट किया जा सके, इसके प्रॉपर लीगल जो डॉक्यूमेंटेशन है या दस्तावेज है वो सब बन सके, ठीक है। तो सेंट्रल लेवल पे क्या बनेगा दोस्तों, नेशनल सरोगेट बोर्ड, और स्टेट लेवल पे सेरोगेसी, स्टेट सेरोगेसी बोर्ड इसके बाद अगर मान लो कोई इनका उल्लंघन करता है तो there are strict penalty and, ठीक है, उनके लिए बहुत इसमें सजा का प्रावधान है। पहला भैया, ऐसे कोई भी लोग जो कमर्शियल सेरोगेसी को आगे बढ़ाते हो, प्रमोट करते हो, किसी प्रकार का एडवर्टाइजमेंट करते हो कि भाई हम कमर्शियल सेरोगेसी करवाते हैं ये वो, तो उनको मतलब सजा होगी, ठीक है। इसके बाद आप जो सेरोगेट मदर है उसका कोई शोषण नहीं कर सकता। मिमी पिक्चर में दिखाया था ना भाई, बच्चा पैदा किया उसके बाद वो भाग गए, पहले तो एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, बाद में फिर कह रहे हैं हमें दे दो दे दो। तो ऐसा तुम एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते किसी भी सेरोगेट मदर को। अगर आपको ये पिक्चर थोड़ी देखनी है, ये समझना है ना सेरोगेसी को, मिमी एक पिक्चर थी, बहुत अच्छी पिक्चर है, बॉलीवुड ने बनाई है, ऐसी अच्छी पिक्चरें बनती बहुत कम है, ठीक है, एनिमल जैसी ज़्यादा बनती है, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा एक बार आप उस पिक्चर को देखें, ठीक है। सेरोगेसी का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा, इससे रिलेटेड इश्यूज आपको समझ में आ जाएंगे। सेलिंग और इंपोर्टिंग ह्यूमन एम्ब्रॉय और गैमेट्स फॉर the surrogacy, surrogacy के लिए मानव भ्रूण या युग्म युग्म युग्मक बेचना या आयात करना, अबंडनिंग, एक्सप्लॉइटिंग और डिसऑनिंग सेरोगेट चाइल्ड। आपने बच्चा पैदा तो करवा लिया, उसके बाद आप कह रहे हो हमारा नहीं, हम नहीं मानेंगे, है ना। तो अगर कोई ऐसा इनमें से कोई भी ऑफेंस करता है तो दस साल की इंप्रिजमेंट और फाइन दोनों चीज उस पर लग सकता है। दस साल की इंप्रिजमेंट होगी और दस लाख का फाइन, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कोई इसके तहत में कोई अपराध करेगा और वो बच जाएगा। अब नए अमेंडमेंट्स में क्या हुआ है, देखो केंद्र सरकार ने नए अमेंडमेंट, जो पुराना सेरोगेसी रूल है उसमें संशोधन किया है। उन्होंने क्या कहा है, ठीक है, married couple undergoing surrogacy to use donor gametes providing significant relief to their those facing medical challenges. देखो ये जाहिर सी बात है यार, ऐसा जरूरी हो नहीं सकता, मतलब ऐसा हो सकता है कि जो इंटेंडेड कपल है उनमें से एक इनफर्टाइल हो या कोई मेडिकल कंडीशन हो जिससे बच्चा पैदा नहीं कर सकते, तब इन that case surrogacy का इस्तेमाल कैसे होगा। इसीलिए दोस्तों इसमें अमेंडमेंट किया गया है। पहले क्या था कि जो मैरिड कपल है उनको खुद का ही एग और स्पर्म यूज करना था, बट अब डोनर का वो यूज कर सकते हैं। रिसेंट नोटिफिकेशन में यही बोला है कि पहली प्राथमिकता तो यही है कि वो अपना खुद का एग और स्पर्म यूज करे, बट अगर वो मान लो एक नहीं है, उस उस फर्टाइल नहीं है, तो उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बोर्ड जो है इसका उनको सर्टिफिकेट लगेगा। ये सर्टिफिकेट के बाद में वो donor egg use donor egg या डोनर स्पर्म यूज कर सकते हैं। नेवरदलेस एटलीस्ट वन जो एक जो है, एक युग्मक जो है वो आना चाहिए, मतलब या तो पिता से एग स्पर्म स्पर्म आए या माता का एग आए, एक का जरूरी है दोस्तों अगर आप सेरोगेसी से बच्चा पैदा करना चाहते हो, ठीक है। कॉन्सिक्वेंटली मैरिड कपल, अब ऐसा हो जिसमें दोनों ही, ना तो पुरुष फर्टाइल है ना महिला फर्टाइल है, दोनों में मेडिकल प्रॉब्लम है, तो भाई फिर वो सेरोगेसी से बच्चा पैदा नहीं कर सकते, ठीक है। ये चेंज क्यों किए हैं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने देखा है यार कि ये मामला सही में ऐसा है कि जिसके अंदर में प्रॉब्लम है भाई, एक ऐसी मैरिड महिला या ऐसा मैरिड कपल जिसमें एक में मेडिकल कंडीशन हो, तो फिर तो इसीलिए दोस्तों ये सुप्रीम कोर्ट के इस ध्यान के बाद में, सुप्रीम कोर्ट के संज्ञान के बाद में ये बदलाव यहां पे किया गया है।
मैं चाहूंगा थोड़ा हम सेरोगेसी के बारे में समझे, सेरोगेसी क्या होती है। देखो, a surrogate also known as gestational carrier, जो सेरोगेट होता है ना उसको जेस्टेशनल कैरियर कहते हैं, ठीक है। गर्भकालीन वाहक के रूप में भी सेरोगेट को जाना जाता है दोस्तों, हिंदी में बोलें तो, ठीक है। सेरोगेट जिसको हम गर्भकालीन वाहक के रूप में जानते हैं। सो ध्यान दीजिए, gestational carrier is a woman who conceive, carries and deliver a child for the another person, जो दूसरे किसी व्यक्ति के लिए बच्चा पैदा करती है, ठीक है, उसकी हम बात कर रहे हैं। Surrogate agrees to relinquish the child to intended parents upon birth. और एक सेरोगेट वो होती है कि जो बच्चा जब पैदा हो जाए तो वो फिर दे दे, ठीक है, उसको पता, देखो जनरली बच्चा पैदा करने के बाद बच्चे के साथ इमोशन जुड़ जाते हैं। आप मिमी पिक्चर देखोगे इसमें आपको ये दिखेगा, उसके साथ इमोशन जुड़ जाते हैं, फिर वो कहते हैं भाई मैं नहीं दूंगी इसको, ठीक है, तो वो नहीं होना चाहिए, वो फिर सेरोगेसी नहीं होगी ना, सेरोगेट नहीं होगी वो। सो, मैंने बताया दो प्रकार की सेरोगेसी, कमर्शियल और ऑल्ट्रुइस्टिक। कमर्शियल में क्या होता है, पैसा लेके बच्चा पैदा होता है। ऑल्ट्रुइस्टिक में मनी का लेन देन नहीं होता। आपके नियर रिश्तेदारी में कोई देखो आपको प्रॉब्लम है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, बस वो परोपकारी है, कोई कैश का या कोई मतलब इंट्रिंसिक जिसमें किसी वैल्यू हो कोई चीज का, महंगी चीज का, उसके बदले में आप बच्चा पैदा नहीं कराओगे कराओगे उसको हम कहते हैं ऑल्ट्रुइस्टिक सेरोगेसी, ठीक है। अब सेरोगेसी भारत के अंदर मैं बताऊं तो सेरोगेसी बहुत पुराने टाइम से चल रही थी दोस्तों, नाइनटीन सेवेंटी एट से। उसके बाद भारत में क्या हुआ ना, लीगल तो था सेरोगेसी से बट रेगुलेट नहीं था, ठीक है। रेगुलेट का मतलब सरकार उस पर नियंत्रण नहीं कर रही थी, अनरेगुलेटेड था। इसीलिए भारत के अंदर में रिप्रोडक्टिव टूरिज्म काफी बढ़ा, मतलब लोग आए। जैसे आजकल क्या होता है गुड़गांव में, दिल्ली के अंदर जो मैक्स है उसमें, गुड़गांव के अंदर में, वहां पे आपको एक नई चीज सुनने को मिलती है, मेडिकल टूरिज्म। लोग आते हैं, ठीक है, बाहर से, कोई अफगानिस्तान से, कोई अजरबैजान, सेंट्रल एशियन कंट्री से आते हैं, इधर रहते हैं, इलाज कराते हैं, यहीं उन्होंने कमरा ले रखा है, दो तीन साल डेढ़ साल जिनका लंबा इलाज चलता है यहीं। ऐसे ही दिल्ली में मैक्स में दिखाते हैं, साकेत में उधर, और छतरपुर में इस प्रकार के कई सारे एनक्लेव बने हुए हैं, छतरपुर में, दानगढ़ी, नेबसराय, जहां पर ये लोग रहते हैं, इसको बोलते हैं मेडिकल टूरिज्म। इसी प्रकार से रिप्रोडक्टिव टूरिज्म, बाहर से आ रहे हैं, दो तीन साल इधर ही रह रहे हैं, बच्चा पैदा करवा रहे हैं, फिर उसको ले जा रहे हैं, ये बहुत होने लग गया था और ये कमर्शियल पर्पज से होने लग गया था। इसीलिए दोस्तों सरकार ने सेरोगेसी रेगुलेशन बिल जो है दो हज़ार इक्कीस वो पास किया और उसके बाद में इन सब चीजों को मना कर दिया, इन चीजों को बैन किया गया। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? अगर आई तो दोस्तों मुझे एक बार फटाफट से आप कमेंट बॉक्स में ओके की रिपोर्ट करोगे अगर समझ में आ गई है तो। एंड गाइस प्लीज एक बार वीडियो को लाइक भी करना है आपको, एक बार वीडियो लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अगर आपको मेरी बात समझ में आ रही है तो मैं क्या कह रहा हूं तो। फिर हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों इस पे।
ठीक है, आगे बात करते हैं। अभी थोड़े दिन पहले आपने सुना होगा हाउतीज जो हैं वो रेड सी में से जो भी शिप वगैरह निकल रही थी ना उस पर अटैक कर रहे थे। उसके पीछे कारण क्या था? उसके पीछे कारण ये था कि जो इजराइल जो कर रहा है हमास के साथ, ठीक है, तो उनका वो सपोर्ट कर रहे थे। उनको मान उनका मानना था कि हमास उनका दोस्त है भाई, ऐसे ही हाउतीज ऐसा ही हमास। तो इजराइल जो उनके ऊपर में अत्याचार कर रहा था या इजराइल जो फिलिस्तीन के अंदर में या जो गाजा में जो अत्याचार कर रहा था, ये उसका बदला ले रहे थे। कहां पर? रेड सी के अंदर में कोई भी शिप जो इजराइल बाउंड हो, है ना, उस पर अटैक कर रहे थे। और इसमें एक भारत की एक शिप पे भी अटैक हुआ था। तो अब उसका ऑल्टरनेटिव निकालने की बात हो रही है कि कैसे निकाले। अब इजराइल और भारत के बीच में अच्छा खासा ट्रेड होता है, तो अब रेड सी से तो ट्रेड हो नहीं रहा। और दूसरा पता क्या है, भारत का जो बहुत सारा ट्रेड है थर्टी टू फोर्टी परसेंट दोस्तों जो तेल वगैरह है वो रेड सी वाले रास्ते से ही होके जाता है। तो इंडिया के लिए ये रास्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इसके चलते ना लॉजिस्टिक्स जो कॉस्ट है वो भी पच्चीस परसेंट इंक्रीज हो गई है इसी के चलते। जो वहां से लोग जाते हैं सामान ले जाते हैं वो ज़्यादा पैसा मांगने लग गए हैं, इंश्योरेंस का ज़्यादा, इससे प्रॉब्लम हुई है। ठीक है, उसी को ध्यान में रखते हुए, उसी चीज़ को सोचते हुए दोस्तों अब एक नया एग्रीमेंट हो रहा है, एक नया ट्रेड रूट बन रहा है जिसमें रेड सी को बाईपास कर दिया जाएगा। अब ये रूट कहां बन रहा है इसको आपको देखना है। ये भारत है, तो भारत के जो मुंद्रा पोर्ट है आपका दोस्तों, इसका इस्तेमाल किया जाएगा। This is the post, ठीक है, this is the port. अब कह रहे हैं कि मुंद्रा से या मुंबई वाले पोर्ट से सीधा सामान भेजो आप यू ए ई में, दुबई, ठीक है, यहां से सामान जाएगा रस्ते आपका लैंड बॉर्डर के माध्यम से सऊदी अरेबिया से होता हुआ जाएगा, सऊदी अरेबिया के बाद में जाएगा जॉर्डन, जॉर्डन से फिर इजराइल में चला जाएगा। अब देखो यही एक वो भी रूट है दोस्तों जिसकी जी ट्वेंटी के सम्मेलन में बात हुई थी। ये वो पोर्ट है, ये वो रास्ता है जिसको हम India Middle East Europe economic corridor यानी कि I M E C के नाम से जानते हैं दोस्तों। ठीक है, वो भी यही है, हालांकि ये बिल्कुल अभी फिक्स नहीं हुआ है, लेकिन इस प्रकार के रूट का बात हुई थी जिससे भारत को मिडिल ईस्ट और यूरोप से जोड़ा जाए, अदर जो ये स्वेज कैनाल वाले रास्ते हैं इनके अलावा, ठीक है, इनके अलावा रास्ते, तो इस पे बात हुई थी अभी जी ट्वेंटी के अंदर। हालांकि ये क्या रूट होगा एग्जैक्ट वो फिक्स नहीं था। तो दोस्तों जो I M I M E C वाला जो रूट था, India Middle East economic corridor वाला जो रूट था, मतलब उसी से मिलता जुलता एक नया रूट बनने की बात हो रही है। क्यों दोस्तों? Because जो भी यहां से ट्रेड हो रहा है, जो रेड सी से निकल के आ रहा है दोस्तों इधर, उस पे यहां पे यमन के हाउतीज बैठे हैं, वो अटैक करके वो इसको आगे आने नहीं दे रहे। तो यहां पर एक बड़ी प्रॉब्लम यहां पे उत्पन्न हो रही है, एक बड़ी प्रॉब्लम यहां पे जनरेट हो रही है। इसीलिए दोस्तों ये ऑल्टरनेट रूट की बात यहां पर की जा रही है। ये बात आपको समझ में आई? तो इसके लिए गुजरात का जो मुंद्रा पोर्ट है दोस्तों, इसकी बात है कि यार इस पोर्ट को हम यूज करते हैं ये नया रूट एस्टैब्लिश करने के लिए। ठीक है, तो इसी पे टॉपिक आया हुआ है, to bypass Red Sea new trade routes to Israel involving Mundra port How did this will work? G S paper दो, bilateral, regional, global grouping and agreements involving the different groups. तो इजराइल के जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं मीरी रेगेव, उन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया एक ऑल्टरनेटिव रूट जो गुजरात के मुंद्रा पोर्ट को किस प्रकार से हम रेड सी को बाईपास करते हुए इस रास्ते को इजराइल तक कनेक्ट करेंगे दोस्तों। ठीक है, आपको पता है क्या हो रहा है रेड सी में? आपको पता है यमन जो है, हाउतीज के जो रेबल ग्रुप है दोस्तों, वो लगातार जो इजराइल बाउंड शिप है जो रेड सी से निकल रही है, ठीक है, उसको टारगेट कर रहे हैं in the support of Gaza, support for Gaza. और इससे पूरा ग्लोबल ट्रेड जो है वो पूरी तरीके से डिसरप्ट हो गया है। लगभग लगभग बारह परसेंट जो ट्रेड है वो इस रास्ते से रेड सी से होकर निकलता है दोस्तों। और इस रिस्की एरिया को अवॉइड करने के लिए हम ये ऑल्टरनेटिव रूट जो है, लॉन्गर रूट जो है, लेना पड़ रहा था दोस्तों। और उसमें यार अफ्रीका की पूरी राउंड ट्रिप मारनी पड़ रही है, Cape of Good Cape of Good Hope जो है यहां से होके आना पड़ रहा है, मतलब इधर से नहीं नीचे से, तो वो बहुत लंबा ट्रिप लग रहा है दोस्तों और वो खर्चा बहुत हो जा रहा है। ठीक है, उसी की वजह से क्या हुआ है दोस्तों, बहुत सारा जो पैसा है वो बढ़ गया है दोस्तों, कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दोस्तों। और उसी के लिए इसराइल ने सोचा है कि एक ऑल्टरनेटिव रास्ता निकालते हैं जिसमें आपको पूरे अफ्रीका का चक्कर ना लगाना पड़े। इस प्लान के तहत क्या होगा, मैंने बताया था जो माल है वो मुंद्रा पोर्ट से पहले यू ए ई जाएगा और यू ए ई का, का जो पोर्ट है, ठीक है, यू ए ई में दुबई जेबल अली पोर्ट वहां पे जाएगा, वहां से यार ये सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया से जॉर्डन, जॉर्डन से इजराइल दोस्तों। ठीक है, अब ये कितना सक्सेसफुल होगा कितना नहीं होगा ये थोड़ा सोचने वाली बात है, क्योंकि यहां पे आप देखो तो यू ए ई और उसके बाद सऊदी अरेबिया, उसके बाद तो ये पहले दुश्मन देश थे आपस में, सऊदी अरेबिया और इनकी बनती नहीं थी, बट अब्राहम अकॉर्ड जो हुआ था, अब्राहम अकॉर्ड के बाद में दोस्तों ये जो रास्ता है ये खुल गया है। तो फिजिबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो आज वर्तमान डे में दोस्तों फिजिबल है just because of the Abraham Accord. जो अब्राहम अकॉर्ड साइंड हुई है दोस्तों, उसके बाद में ये जो ट्रेड कॉरिडोर है ये फिजिबल लग रहा है अब, क्योंकि आज इजराइल और अरब देशों के बीच में because of Abraham accord जो है वो मामला थोड़ा सही है, मतलब वहां के जो संबंध है, रिलेशन बहुत सही है। Trucking will play a major role in this transportation, obvious सी बात है, जब लैंड से जाएगा तो ट्रक के माध्यम से जाएगा पूरे सऊदी अरेबिया से, है ना। और ऐसा ही रोड मैंने बताया था India Middle East Europe economic corridor में भी हमने ऐसे ही यहाँ पे बात की थी। हालांकि जो I M E C वाला कॉरिडोर है वो अभी पूरी तरीके से फिक्स नहीं हुआ है, जी ट्वेंटी में हमने इस पे बात की थी, बट वो भी लगभग लगभग सिमिलर ऐसा ही कुछ पोर्ट था। अब इस नए पोर्ट का महत्व क्या है दोस्तों, सिग्निफिकेंस क्या है? देखो यार, एक तरफ रेड सी से सामान आ नहीं रहा, आपको पूरा अफ्रीका का चक्कर मारना पड़ रहा है, तो फीस, ड्यूटीज, इंश्योरेंस चार्ज ये बहुत महंगे हो गए हैं। अब इसके चलते यार आप मतलब क्या करोगे, ठीक है, तो आपको मंगवाना तो है ही ना भाई। भारत जो देश है वो तो डिपेंडेंट है इस रूट के ऊपर, और भारत के अलावा बहुत सारे देश हैं जो इस पर निर्भर करते हैं। अब ऐसे में तो यार मतलब कोई सेंस बनती नहीं है, मतलब अपने को करना पड़ेगा, ठीक है, तो इसीलिए कर रहे हैं, ठीक है। ट्रक का ट्रांसपोर्टेशन बहुत महंगा पड़ेगा, ऐसा नहीं कि ट्रक का ट्रांसपोर्टेशन, क्योंकि पहले सामान जाता था शिप से, अब ट्रक की तो लिमिटेड वॉल्यूम है ना ट्रेड की, मतलब एक आप देख लो, यहीं पे देख लो, ये एक ट्रक लेके जाएगा और सोचो ये कितने कितने ट्रक का सामान होगा इसमें लगभग लगभग आप सोच लो, है ना। तो ये चीज है। दूसरी बात क्या है दोस्तों, जो ये कितना ये रूट वाइबल रहेगा, कितना ये कारगर रहेगा, ये इस बात पे निर्भर करता है कि इजराइल जो है वो अरब देशों के साथ में कितने अच्छे संबंध मेंटेन कर पाता है और कितने लंबे समय के लिए कर पाता है। ये ये बहुत जरूरी चीज है। अगर मान लो अरब देशों के साथ इजराइल के संबंध अच्छे नहीं है तो आप मान के चलिए फिर कुछ नहीं हो सकता, कल को रिश्ता बिगड़ जाए तो तो फिर ये रूट भी नहीं चलेगा। तो ये इन चीजों पर डिपेंड करता है। अब बात आती है दोस्तों रेड सी की, तो आप सबको पता है दोस्तों रेड सी कहाँ है। अभी देखो हमने मैप में देखा, ये जो एरिया है ये रेड सी का एरिया है, ठीक है, you can see this, ठीक है। अफ्रीका इधर है और इधर एशिया, जिसको हम मिडिल ईस्ट कहते हैं, ठीक है, या वेस्ट एशिया कहते हैं, उसके बीच में ये जगह है, इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, this is Red Sea, ये है लाल सागर। इधर इसी में स्वेज नहर बनती है ऊपर, और ये आप सबको पता है दोस्तों, इसको बोलते हैं हम बबल मंदब, है ना। तो ये सब आपको पता है दोस्तों, ठीक है। This is Bab el Mandeb Strait and यहाँ पे दिजीबाउटी है, और ये फिर गल्फ ऑफ एडन, और ये यहाँ से ऐसे जाता है रेड सी, ठीक है। चलिए सो रेड सी की बात करते हैं हम। तो रेड सी एक नैरो स्ट्रिप ऑफ वाटर है जो आपका एक्सटेंड करती है from south eastward from Suez Egypt to Bab el Mandeb Strait. It serves a narrow inland sea between the Arabian Peninsula. पहले ही जुड़ा हुआ था, पता है आपको, आपको देख के लग भी रहा होगा, ठीक है, पहले ही जुड़ा हुआ था, बट यहाँ पे एक रिफ्ट वैली है जिसको हम ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली कहते हैं, उसकी वजह से अलग हो गया, और थोड़े टाइम के बाद में ये पार्ट जो है ना ये भी अलग हो जाएगा, क्योंकि वो एरिया अभी भी एक्टिव है, ठीक है। उसके बारे में हम बताएंगे किसी सेपरेट वीडियो में, हम बात करेंगे आप लोगों के साथ में। तो हो सकता है ये रेड सी है, एक पीला सी और बन जाए यहाँ पे, ठीक है, कुछ बन सकता है मतलब पूरा, तो वो उसका रीजन हम अलग वीडियो में देखेंगे दोस्तों आपके साथ। तो ये है आपका, ठीक है। इंडिया हैवीली रिलाई करता है बबल मंदब स्ट्रेट के ऊपर, क्योंकि उसका crude oil, L N G import और ट्रेड जो है वहीं से होता है दोस्तों, वेस्ट एशिया के साथ, अफ्रीका के साथ, यूरोप के साथ। ये जो रूट है this is vital for thirty percent of global container traffic, highlighting its importance for the global trades. चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। ये पूरा प्योर साइंस का टॉपिक है, समझ आ रहा है आपको गाइस, ठीक है। आकांक्षा चक्रवर्ती, बिल्कुल बिल्कुल, ये देखो state P C S class U P S C के लिए, बट अगर आप स्टेट पीसीएस का कोई बच्चा देख रहा है तो उसके लिए भी ये इक्वली बेनिफिशियल होगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा गाइज एक बार प्लीज़ आप इसको हेल्प कीजिएगा, सॉरी हेल्प कह रहा हूँ, प्लीज़ एक बार आप बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा। एंड अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर एक बार कर दो। कमेंट बॉक्स में मुझे ओके की रिपोर्ट लिख दो दोस्तों एक बार। It's my humble request to all of you guys.
चलिए आगे बढ़े। अरे बताओ भाई, बता ही नहीं रहे हो तुम तो यार, नाराज हो क्या? हैं भाई, नाराज हो दोस्तों? एक बार बता दो मुझे। अगला टॉपिक है साइंस बेस्ड टॉपिक है, जीएस पेपर तीन, science and technology developments and their application. ठीक है, in a first CERN scientist carry out laser cooling of positronium. देखो यार, ज्यादातर जो फिजिक्स के एग्जाम्पल हैं वो हाइड्रोजन बेस्ड होते हैं, तो अभी प्रयास है कि एक एंटी हाइड्रोजन एक्सपेरिमेंट किया जाए दोस्तों, और उसी में एक बहुत तगड़ा डेवलपमेंट देखने को मिला है। फिजिक्स के कई सारे एक्सपेरिमेंट होते हैं जिसमें हाइड्रोजन का यूज किया जाता है, लेकिन हाइड्रोजन से भी इफेक्टिव चीज क्या हो सकती है दोस्तों? पॉजिट्रोनियम। और अभी पॉजिट्रोनियम जो है उसको लेजर कूल लेजर कूलिंग की गई है उसकी, ताकि बेटर रिजल्ट मिले। और क्योंकि जो पॉजिट्रोनियम है ना वो बहुत जल्दी ब्रेक डाउन हो जाता है, मतलब वो स्टेबल नहीं है, कुछ मतलब बहुत ही कम सेकंड सेकंड के भी बहुत छोटे हिस्से के अंदर में वो अपने आप को नष्ट कर लेता है, एनाइलेशन हो जाता है उसका, तो इसीलिए आप उसको यूज नहीं कर सकते और हाइड्रोजन यूज करते हैं हम। लेकिन अगर आप पॉजिट्रोनियम को इस्तेमाल करने लग जाओ तो आप फिजिक्स के अंदर में कई एक्सपेरिमेंट को बेटर एक्यूरेसी के साथ में परफॉर्म कर सकते हो। ये इसका महत्व है। और इसीलिए अभी हम बात कर रहे हैं सर्न के साइंटिस्ट ने ना लेजर कूलिंग जो है अचीव कर ली है पॉजिट्रोनियम की, और ये एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट है अपने आप में, क्योंकि इससे जो फिजिक्स है वो और ज़्यादा एक्यूरेट हो जाएगी आपकी। ठीक है, इसी को बात करते हैं। तो in a first an international team of physicist from anti hydrogen experiment gravity interferometer spectroscopy collaboration has achieved a breakthrough by demonstrating the laser cooling of positronium. ठीक है, in a significant achievement an international team of physicists from, ये इसकी फुल फॉर्म है anti hydrogen experiment gravity interferometer spectroscopy collaboration has successfully demonstrated the laser cooling of positronium for the first time. पहली बार ऐसा हुआ है कि हमने लेजर का इस्तेमाल करके जो पॉजिट्रोनियम है उसको इतना ठंडा कर दिया है दोस्तों। This research managed to cool positronium atoms from approximately three eighty Kelvin to one hundred seventy Kelvin. इतना इसको ठंडा कर दिया है इस एक्सपेरिमेंट के माध्यम से। जो हमने लेजर ये डाला पॉजिट्रोनियम पे, तो हम तापमान तीन सौ अस्सी केल्विन से एक सौ सत्तर केल्विन तक हम लेके जा पाए। इसके लिए एक स्पेशल लेजर सिस्टम बना है दोस्तों, और ये अपने आप में जो डेवलपमेंट है ये बहुत ही मतलब बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है दोस्तों। ये ये जो एक्सपेरिमेंट है इससे क्या होगा दोस्तों, मैंने बताया स्पेक्ट्रोस्कोपिक कंपैरिजन जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाएगा for cruise for the quantum electrodynamics which examine lights and its interaction with the charge matter. ये प्रयोग क्वांटम इलेक्ट्रोडायनामिक के लिए एक महत्वपूर्ण स्पेक्ट्रोस्कोपिक तुलना करने का द्वार खोलता है, जो प्रकाश और आवेशित पदार्थों के साथ इसकी बातचीत की जांच करता है, इसके इंटरेक्शन की जांच करता है। New scientific achievements enables high precision measurements of the properties and gravitational behaviour of matter Antimatter system potentially unveiling the new physics new physics. तो इससे क्या होगा, मैंने आपको पहले ही बताया, हाई प्रिसीजन मेजरमेंट कर पाएंगे, इस पॉजिट्रोनियम का इस्तेमाल कर पाओगे आप, और फिजिक्स के अंदर में जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करोगे you can find out some better result. Furthermore it facilitate the creation of positronium Bose Einstein condensate B E C को हम अचीव कर पाएंगे। ध्यान समझिएगा, इसके माध्यम से अब हम पॉजिट्रोनियम बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट जो स्टेज है उसको अचीव कर पाएंगे, where all components occupy the same quantum state, जिसमें सारे के सारे कंपोनेंट्स जो इसमें वो सेम क्वांटम स्टेट को अचीव कर लेंगे। अब B E C arise when particles are cooled to near absolute zero. अब ये B E C क्या होता है दोस्तों, ये एक ऐसी स्टेट है जिसमें जो पार्टिकल है वो नियर एब्सोल्यूट जीरो पे कूल डाउन हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। They all merge into a single quantum entity, सारे के सारे मर्ज होकर एक सिंगल क्वांटम एंटिटी के अंदर मर्ज हो जाते हैं। Such a condensate, such a condensate could generate coherent gamma rays light through the annihilation of matters and antimatter constituents. The gamma ray light would resemble light, uh, laser light featuring monochromatic waves with a constant phase difference. तो दोस्तों देखो, ये थोड़ा सा साइंटिफिक है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, साइंस बेस्ड है, तो मेरे हिसाब से आपको ध्यान रखना है पॉजिट्रोनियम क्या होता है, उसके अलावा आपको ये बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट जो है ये क्या होती है दोस्तों, ठीक है, ये चीजें आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा। पॉजिट्रोनियम की बात करें तो ये क्या है दोस्तों, it is a fundamental atomic system जिसके अंदर में, ठीक है, which is which is consisting of a bond bound electron and positron. इसके अंदर अगर मैं डायग्राम दिखाऊं तो इस प्रकार से एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन जो है इसके अंदर होता है, ठीक है, किसमें दोस्तों, पॉजिट्रोनियम के अंदर में। सो पॉजिट्रोनियम हाइड्रोजन का ऑल्टरनेट है, इनको हम एंटी हाइड्रोजन प्रॉपर्टी का भी मानते हैं। This contrast with the ordinary matter which is made up of the atom, normally atom से बने होते हैं दोस्तों, with hydrogen being the simplest example of the atom, जिसके अंदर क्या होता है दोस्तों, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन होता है, बट यहां पे क्या है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के साथ में पॉजिट्रॉन जो है वो आपका यहां पे होता है। Positronium was the first detected in nineteen fifty one. ध्यान रखिएगा ये पहली बार नहीं हो रहा है, नाइनटीन फिफ्टी वन में यूनाइटेड स्टेट के अंदर में इसको पहले से अच्छी जो है डिटेक्ट कर लिया गया है दोस्तों। इसकी बहुत शॉर्ट लाइफ होती है, अपने आप को बहुत जल्दी एनाइलेट कर लेता है, मतलब बहुत ज़्यादा अपने आप को मार लेता है, जल्दी ये खत्म हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। हाफ लाइफ जो है इसकी वो एक सौ बयालीस नैनो सेकेंड है, सोच लो कितने थोड़े समय के लिए अपने आप को जिंदा रखता है। Despite its short life span, it is significant in physics as its mass is twice that of an electron and it is considered a pure leptonic atom. ध्यान रखिएगा इस बात को। Due to the unique property including half frequencies of excitation compared to hydrogen, positronium जो है it is an excellent candidate for experiment in fundamental physics. यही इसकी खास बात है। सबसे इंपॉर्टेंट इसकी बात यही है कि पॉजिट्रोनियम क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका इस्तेमाल करके जो आप हाइड्रोजन से एक्सपेरिमेंट करते थे वो दस गुना बेटर हो पाएंगे फंडामेंटल फिजिक्स के अंदर में।
Laser cooling which slows down positronium atoms makes it easier for scientists to study and perform test of fundamental theories in physics. हम इसके माध्यम से जो फंडामेंटल थ्योरी है फिजिक्स में उनको हम टेस्ट कर पाएंगे, ठीक है। सो सर्न क्या होता है ये भी देख लो दोस्तों। ये जो वर्ड है सर्न, ये फ्रेंच वर्ड है दोस्तों, derived from the French Council European pour ऐसा कुछ है। इसको नाइनटीन फिफ्टी फोर में फाउंड किया गया था दोस्तों। एक प्रीमियर फाउंडेशन फिजिक्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है और ये यूरोप के अंदर में है दोस्तों, ठीक है। It operate the world largest principal particle physics, जो पार्टिकल फिजिक्स लेबोरेटरी है जनेवा के पास स्विट्जरलैंड में, ये वो रन करता है सर्न, सर्न ही उसको रन करता है। फिजिस्ट और इंजीनियर जो है वो सर्न के अंदर में है। एंड वो क्या करते हैं दोस्तों, they study fundamental structure of universe by colliding particles at close to the speed of the light using the large scientific instrument to explore the basic constituent of the matter. ये ब्रह्मांड बना कैसे, किस प्रकार से इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी बिग बैंग थ्योरी में, है ना। तो ये वही काम करते हैं, पार्टिकल्स जो होते हैं इस लेबोरेटरी के अंदर ले जाते हैं और उन पार्टिकल्स को आपस में कोलाइड करके देखते हैं किसकी स्पीड से, लाइट की स्पीड से। सोचो कितनी तेज चलती है बिजली, उसकी स्पीड से। और इसका पर्पस क्या है दोस्तों, पर्पस बड़ा सिंपल है कि यूनिवर्स जिस फंडामेंटल मैटर से बना है उसको फाइंड आउट करना। सर्न के अंदर में ट्वेंटी वर्तमान में बाईस मेंबर स्टेट्स हैं। इंडिया जो है वो भी इनका एक एसोसिएट मेंबर स्टेट बन गया था कब, दो हज़ार सोलह में, ठीक है। और दो हज़ार चार में हमें इनका ऑब्जर्वर स्टेटस जो है वो मिला था, ठीक। अब दोस्तों बात करते हैं जो ए ई जी I S है, यानी कि anti hydrogen experiment gravity interferometer spectroscopy, ये क्या है, ये सब बात करते हैं। सो ए ई जी I S जो है एक एक्सपेरिमेंट है at CERN focused on studying the impact of gravity on anti matters. Anti matter मतलब क्या होते हैं, जो हाइड्रोजन के अपोजिट होते हैं। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है सर्न का, ये फोकस कर रहा है किस पे, इंपैक्ट ऑफ ग्रेविटी, ग्रेविटी का एंटी मैटर पे क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। इस primary objective is to measure the gravitational acceleration of earth on anti hydrogen. Anti hydrogen जो है उन्हीं को हम एंटी मैटर यहां पे बोल रहे हैं। The collaboration involve physicist from Europe and India and aim to address the matter antimatter symmetry in the universe. While antimatter is stable in isolation, it quickly annihilate upon contact with the matters. अकेले में रखो कोई दिक्कत नहीं, बट जैसे ही मैटर के कांटेक्ट में आएगा they will boom, ठीक है। और इसीलिए दोस्तों इनको बहुत हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, इसीलिए इनको बहुत प्रिकॉशन के साथ में ही हम यूज कर सकते हैं किसी एक्सपेरिमेंट में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कीरू हाइडल प्रोजेक्ट, समझ आया मुद्दा दोस्तों आपको, समझ आया दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं आपके साथ।
ये जो टॉपिक है इस पे देखते हैं कीरू हाइडल प्रोजेक्ट। देखो दोस्तों, आपने सत्यपाल मलिक के बारे में तो सुना ही होगा। सत्यपाल मलिक जो है वो लगातार अभी वर्तमान की जो हमारी केंद्र सरकार है, एन डी ए गवर्नमेंट जो है, लगातार उस पर अटैक कर रहे हैं, लगातार, चाहे वो पुलवामा हमला हो, किसी चीज़ को देख के। तो हमें लग ही रहा था कि केंद्र सरकार कब सिकंजा कसेगी, तो वो समय आ गया है जब अब सिकंजा कसा जा रहा है। ठीक है, जी एस पेपर वन से हम बात कर रहे हैं। वैसे तो ये मैटर है ट्रांसपेरेंसी से रिलेटेड, बट हमें यार कीरू हाइडल प्रोजेक्ट डिस्कस करना है। ये कैसा प्रोजेक्ट है दोस्तों? ये तब अप्रूव हुआ था, इसका फाउंडेशन स्टोन तब लगा था, तब इसकी अप्रूवल आई थी जब जम्मू कश्मीर के गवर्नर कौन थे? सत्यपाल मलिक थे। तो उसकी वजह से दोस्तों अभी सी बी आई जो है उन्होंने कई लोकेशन पे जो सत्यपाल मलिक से संबंधित उन पे रेड मारी है। तो ये मुद्दा न्यूज में है। हम बस बात करेंगे कीरू हाइडल प्रोजेक्ट क्या है, कहां स्थित है और क्या इसकी खास बात होने वाली है। ठीक है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने मैंने बताया थर्टी लोकेशन को क्या किया है, रेड किया है। ये सारे वो लोकेशंस हैं which are linked with the former Jammu and Kashmir governor Satyapal Malik. ठीक है, और उन पे आरोप है कि वो करप्शन वरप्शन है। उन्होंने जब ये कॉन्ट्रैक्ट दिया था कीरू हाइडल प्रोजेक्ट का, तो उनके ऊपर में करप्शन का आरोप है कि उन्होंने पैसा खाया था, घूस ली थी उन्होंने। तीन सौ करोड़ की घूस का जो है उनके ऊपर इल्जाम है। ठीक है, सत्यपाल मलिक जो है वो जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर रहे हैं तेईस अगस्त दो हज़ार अठारह से तीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक, और उन पे तीन सौ करोड़ की ब्राइब लेने का आरोप यहां पे लगाया गया है दो प्रोजेक्ट के अंदर में। दो हज़ार बाईस में जम्मू एंड कश्मीर की गवर्नमेंट ने उनके खिलाफ सी बी आई जांच की मांग की थी दोस्तों। उन्होंने कहा था कि सत्यपाल मलिक जो हैं उनके उनके द्वारा बहुत सारे यहाँ पे गवर्नमेंट जो कॉन्ट्रैक्ट दिए गए थे उनमें फ्रॉड हुआ है। The award of civil work the award of civil works to Patel Engineering Limited, वहां पे जो सिविल कार्य हुए थे वो पटेल इंजीनियरिंग लिमिटेड को दिया था। एक मेजर इंफ्रास्ट्रक्चरल कंपनी है दोस्तों, जिसको नाइनटीन फोर्टी नाइन के अंदर में बनाया गया था, और ये जो कंपनी है ये अंडर इन्वेस्टिगेशन है। तो उसके बाद में सी बी आई ने इस बात का संज्ञान लिया, उन्होंने केस दर्ज किया दोस्तों। जो पटेल ये हैं इनके मैनेजिंग डायरेक्टर, एम डी एम डी सबको धर लिया। ठीक है, उसके बाद एक F I R state that an investigation by J and K anti corruption bureau and the power department found that guidelines for e tendering was not followed. और तब पता चला यार कि जो ई टेंडरिंग की गाइडलाइन थी वो इस प्रोजेक्ट को अलॉट करने के टाइम में जो है पूरी नहीं की गई थी। एडिशनली ये जो प्रोजेक्ट है इस पे एलिगेशन ये भी है कि यहाँ पे सब स्टैंडर्ड काम हुआ है। इस कीरू हाइडल प्रोजेक्ट में बहुत ही सब स्टैंडर्ड जो काम यहाँ पे हुआ है। And failure to employ local youth, और यहाँ के लोकल जो यूथ है उनको इस काम के अंदर, इस प्रोजेक्ट के अंदर में नौकरियां नहीं दी गई। थोड़ा समझते हैं दोस्तों ये कीरू हाइडल प्रोजेक्ट जो है है क्या। दोस्तों हाइडल से आप समझ गए होंगे कि इसमें हम पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं बिजली बनाने के लिए। So Kiru hydel power project जो है ये रन ऑन रिवर स्कीम है। रन ऑन रिवर का मतलब बहती हुई नदी के ऊपर हम कोई एम्बैंकमेंट नहीं कर रहे, कोई बांध नहीं बना रहे, हम बहती हुई नदी से पानी को डाइवर्ट करके उससे बिजली बना रहे हैं। तो इससे क्या होता है, जो वहां की इकोलॉजी है उस पर कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, हम कोई बड़ा डैम नहीं बनाते, वहां की इकोलॉजी पे परिवर्तन नहीं आता, ठीक है, किसी प्रकार की सिस्मिक एक्टिविटी को ये प्रमोट नहीं करता, ट्रिगर नहीं करता, ठीक है। ये इसका फायदा होता है रन ऑन रिवर वाटर का। तो ये एक रन ऑन रिवर स्कीम एक प्रोजेक्ट है बेसिकली दोस्तों। ये Chenab it development under on the Chenab river in the Kishtwar tehsil of the Doda district of Jammu and Kashmir. तो चिनाब नदी के ऊपर रन ऑन रिवर प्रोजेक्ट है दोस्तों ये, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट था, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट इसको बताया गया था। ये अगर हम बात करें तो ये जो प्रोजेक्ट है ये आपका किरथाई टू अपस्ट्रीम और आपका क्वार डाउनस्ट्रीम, मतलब इन दो जो हाइडल प्रोजेक्ट है इनके बीच के अंदर ये स्थित था। ये दो हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, उसके बीच के अंदर में हमने ये जो कीरो हाइडल प्रोजेक्ट है रन ऑन रिवर, मतलब कोई एम्बैंकमेंट, कोई बांध वगैरह कुछ हम नहीं बना रहे रिवर के ऊपर, ठीक है। ये जो प्रोजेक्ट था इसकी वैल्यू थी लगभग चार हजार दो सौ सत्तासी करोड़ का ये प्रोजेक्ट था दोस्तों, इतना पैसा इसमें इन्वॉल्व था। इस पैसे की देखभाल के लिए दोस्तों चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट, ठीक है, एक ज्वाइंट वेंचर था चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट, किसके बीच में, National hydro electricity power corporation की एन एच पी सी, और इसमें एन एच पी सी की उनचास परसेंट शेयर होल्डिंग थी, और Jammu and Kashmir state power development corporation उसकी भी उनचास परसेंट थी। बच गई दो परसेंट, दो परसेंट जो थी वो power trading corporation P T C की थी दो परसेंट। और यही चिनाब वैली जो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स था, ये जो है चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट्स, ये एक ऐसी बॉडी थी जो इस पूरे प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट को देख रही थी। Ministry of forest and climate change ने दोस्तों इस प्रोजेक्ट के लिए दो हज़ार आठ में क्लियरेंस दिया था, और क्लियरेंस के बाद में दोस्तों दो हज़ार सोलह में स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव किया, और उसके बाद में दो हज़ार उन्नीस में काम शुरू हुआ था। तो जो पहला फाउंडेशन स्टेन था, स्टोन जो था इस प्रोजेक्ट के लिए वो दो हज़ार उन्नीस में रखा गया था, और डेडलाइन है कि इस प्रोजेक्ट को दो हज़ार पच्चीस जुलाई तक इसको क्या किया जाएगा, कंप्लीट भी किया जाएगा। अब समझते हैं दोस्तों क्या बेनिफिट्स थे, क्या इंटेंडेड बेनिफिट्स इस प्रोजेक्ट के थे जिसके चलते दोस्तों इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट किया गया था। मैं आपको बताना चाहूंगा इस प्रोजेक्ट का एम क्या था दोस्तों, कि जो एनर्जी शॉर्टफॉल है उसको एलिवेट करना उत्तर भारत के अंदर में, ये इसका उद्देश्य था। अब एनर्जी शॉर्टफॉल का एलिवेट होगी तो उसके साथ रीजन का transport, education, health care, road infrastructure सब इंप्रूव करने का इसका जिम्मा था। It will bring the electricity to rural areas. Rural areas के अंदर में बिजली जाएगी और बिजली जाएगी तो वहां पर जो लोकल लोग हैं वो जो ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज के ऊपर उनका रिलायंस है वो उसका कम होगा। इससे दोस्तों क्या होगा, power supply, this increase the power supply, और अगर पावर सप्लाई क्षेत्र के अंदर बढ़ेगी तो इससे स्मॉल स्केल और जो कॉटेज इंडस्ट्रीज हैं दोस्तों वो आपके और बढ़ेंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, उसके साथ साथ लोकल पॉपुलेशन जो है उनके लिए रेवेन्यू के अवसर यहाँ पे पैदा होंगे। ठीक है, ये कीरू हाइडल प्रोजेक्ट था और क्यों डिस्कस कर रहे थे दोस्तों वो भी मैंने आपको बताया किस रीजन की वजह से हम इसको देख रहे थे। आ, दीन और दुनिया, अभी देखो एन सी ई आर टी, देखो यार प्रीलिम्स से पहले right now we are totally focused on the prelims, ठीक है। Once we will done with the prelims, अगर एक बार हमारा प्रीलिम्स हो जाएगा then will bring some other courses. अभी तो हम मेजरली फोकस कर रहे हैं प्री के ऊपर, ठीक है। बाकी आप जो नंबर है हमारा उस पर कॉल कर लीजिएगा, कल दिन में आपको सारी इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी। मुद्दा है दोस्तों अगली बात का, अभी हुआ क्या है, हमारी मिनिस्ट्री जो है उसके द्वारा चार नई मीडिया रिलेटेड पोर्टल जो है वो बनाई गई है। दोस्तों कई बार आप लोग भी सोचते होंगे कि सरकार इतनी सारी स्कीम लेके आती है लेकिन हमें तो पता ही नहीं है, हम तो समझ ही नहीं पाते हैं कौन सी स्कीम किसके लिए, क्या किसकी एलिजिबिलिटी है, क्या। ये आपके मन में ना कभी कभी सवाल आया ही होगा। अगर ये सवाल आया है तो आज सुन लो, सरकार ने एक ऐसा ही कुछ यहाँ पे कदम उठाया है ताकि जो सरकार की स्कीम है और उनके इंटेंडेड बेनिफिट जो हैं वो यूजर तक पहुंच सके, इसीलिए चार नई मीडिया रिलेटेड पोर्टल जो है यहाँ पे लॉन्च की गई है। Ministry of Information and Broadcasting चार पोर्टल लॉन्च की गई है। पहली है प्रेस सेवा, दूसरा है national register for L C O, इसके अलावा है सी बी सी और लास्ट है नेविगेट भारत। तो ये चार जो है आपकी नई पोर्टल जो है यहाँ पे वो लॉन्च की गई है। एक एक बता देता हूं। सबसे पहले नेविगेट भारत पोर्टल, इसका क्या उद्देश्य है अभी क्यों बता रहा हूं दोस्तों, मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि हो सकता है प्रीलिम्स के अंदर में ऐसी चीजें आ जाती हैं, ठीक है, या किसी और एग्जाम में, स्टेट पी सी एस में, है ना। नेशनल, ये जो नेविगेट है इसकी फुल फॉर्म क्या है, national video gateway of Bharat, जिसको हम शॉर्ट में बोल रहे हैं नेविगेट भारत। एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है जो बाइलिंगुअल चलेगा दोस्तों, और ये न्यू मीडिया विंग जो है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, उसके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है। इसके अंदर में गवर्नमेंट डेवलपमेंट रिलेटेड जितने भी आपके इनिशिएटिव्स होंगे, सिटीजन वेलफेयर ओरिएंटेड मेजर्स जो सरकार ले रही है नागरिकों के कल्याण के लिए, वो सारे इस पोर्टल के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। ये जो प्लेटफॉर्म है it will empower citizen by offering an interactive interface.
इंटरेक्टिव क्यों बोला मैंने? क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ सरकार आपको योजनाएं बताएगी, ठीक है, यहाँ पे ऐसा भी तरीका होगा कि आप अपनी बात सरकार तक पहुंचा सकते हो, ठीक है। ये एक इंटरेक्टिव इंटरफेस होगा जहां पर आप चीजें सर्च करोगे, आप उन वीडियो को देख सकते हो, शेयर कर सकते हो, उन वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और ये सारी स्कीम होंगी with related to the various government schemes and initiatives and campaigns. It features a filter based advance search option, जैसे गूगल आपको करता है, तो आप ये सोच लो ये गवर्नमेंट सर्विसेज का गूगल होने वाला है, जहां पे गवर्नमेंट की योजनाएं जो है आपको पता चलेगी, ये उसका एक जो है नंबर होने वाला है, ठीक है। समझ आई दोस्तों आपको मेरी बात? ठीक है, एक बार बताओ यार कमेंट बॉक्स में, आप कुछ बता ही नहीं रहे हो, कुछ हलचल ही नहीं है, थोड़ी बहुत हाँ ना करते रहो, मुझे भी थोड़ा सा बल मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रेस सेवा पोर्टल, ये क्या है? ये जो पोर्टल है it is developed under the press and registration of periodical act दो हज़ार तेईस by the press register general of India, formerly जिसको हम आर एन आई के नाम से जानते थे, उसके द्वारा रजिस्टर किया गया है। ये जो है इसका उद्देश्य क्या है? To simplify the registration process that were cumbersome under the colonial P R B act. दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है उसको सिंपल करने के लिए ये पोर्टल आई है। अब इसमें कुछ की फीचर्स हैं। Online application filing for title registration using Aadhaar based e signature, a probability meters indicating the likelihood of the title availability, real time tracking of application status through the intuitive dashboard and dedicated D M module for district magistrate to manage application in the centralized dashboard. ये सब प्रेस सेवा पोर्टल का यहाँ पे काम। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो national register for local cable operator है, जिसको हम एल सी ओ कह रहे हैं दोस्तों। ये इनिशिएटिव पहला इस प्रकार का इनिशिएटिव है जिसका उद्देश्य है centralising the registration of local cable operator. जितने भी लोकल केबल ऑपरेटर हैं उनको रजिस्टर करने के लिए ऐसा किया गया है दोस्तों, है ना। करंटली रजिस्टर्ड विद, अभी जो है ये जो केबल ऑपरेटर है they are registered with post office. अब उनको सेंट्रलाइज सिस्टम के अंदर रजिस्टर करने के लिए ये जो लोकल केबल ऑपरेटर पोर्टल है इसको बनाया गया है। It is a web from web form has been created to gather information from local cable operator for inclusion in the national register. राष्ट्रीय रजिस्टर में शामिल करने के लिए स्थानीय केबल ऑपरेटर से जानकारी इकट्ठा करने के लिए एक वेब प्लेटफॉर्म बनाया गया है। फिर हम बात करते हैं दोस्तों सी बी सी की, यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन। ये क्या है दोस्तों? ये एक वाइटल यूनिट है जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग के अंदर काम करेगी। Basically it was established in December eight दो हज़ार सत्रह थ्रू the merger of पहले director of advertising and usual visual publicity थी, director of field publicity and the song and drama division, तो उसको मिक्स करके बनाया गया है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारे पास बेड वाटर बेसिन। ये क्या होता है दोस्तों? जो एंडोरिक लेक होती है उनको हम बेड वाटर बेसिन भी कहते हैं। क्या होता है मैं आपको बताता हूं। सामान्य तौर पे नदियां क्या होती हैं दोस्तों, हमारी जो नदियां हैं वो मेनलैंड से पानी लेके जाती हैं और समुद्र या किसी बड़ी गल्फ, खाई में, खाड़ी में, मतलब वहां पे जाके वो पानी डाल देती है। What if कि ये जो पानी है ये उल्टा चले, मतलब लैंडमास का पानी लैंडमास में ही स्टोर हो, कोई लोकल एरिया हो, झील वाला पार्ट हो वहां। दोस्तों नॉर्थ अमेरिका का सबसे लोवेस्ट प्लेस है जिसको हम बोलते हैं डेथ वैली। सबसे गर्म भी है डेथ वैली और सबसे एरिड पार्ट भी है डेथ वैली। नाम डेथ वैली इसीलिए रखा है क्योंकि बहुत गर्म है, लोवेस्ट है और एकदम डेजर्ट है। अगर आप देखोगे तो वहां पे पहाड़ों की आकृति ऐसी है कि वहां पे हवा पहुंच ही नहीं पाती और बारिश नहीं हो पाती। लेकिन अभी क्लाइमेट चेंज के चलते दोस्तों दुनिया भर के अंदर में ऐसे करिश्मे आपको देखने को मिलेंगे और यहां पर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला है। ये तस्वीर है पांच जुलाई दो हज़ार तेईस की, बहुत कम पानी आपको दिखेगा। ये एंडोरिक लेक है, मतलब आसपास की नदियां जाके इसमें पानी जमा कर रही है और ये जो चीज है ये कहीं समुद्र से कनेक्ट नहीं है। दूसरी ओर फिर देखोगे अगस्त तीस, ये पांच जुलाई दो हज़ार तेईस का, ये तीस अगस्त दो हज़ार तेईस का, यहां पे दिख रहा है ना आपको पानी, these are the water. उसके बाद आप यहां पे देखोगे फरवरी चौदह वैलेंटाइन डे, तो आप देखो ये, और ये क्यों हो रहा है दोस्तों, क्योंकि लगातार इस एरिया में अब बारिश ज्यादा हो रही है, ठीक है। तो ये अपने आप में क्या है, ये अपने आप में क्लाइमेट चेंज और एक्सट्रीमिटी को दिखा रहा है। और इससे क्या हुआ है दोस्तों, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है ड्राई प्लेस था तो यहाँ पे जो यहाँ के जीव जंतु उनके लिए बड़ी राहत की बात है इस प्रकार का पानी इकट्ठा होना है। तो सबसे पहली बात यही हम बात करेंगे बेड वाटर बेसिन के बारे में। नासा ने पूरी पूरी जानकारी जो है वो शेयर की है कि किस प्रकार से बेड वाटर जो है वो टर्न हो रहा है, ठीक है। अब समझते हैं what is this bed water, ये बेड वाटर बेसिन जो है इसके बारे में हम देखते हैं। तो ये बेड वाटर बेसिन जो है दोस्तों ये डेथ वैली में लोकेटेड है दोस्तों, और ये डेथ वैली कहां पर है, नॉर्थ अमेरिका, उत्तर अमेरिका में। ये एक एंडोरिक बेसिन होता है, मैंने आपको बताया एंडोरिक बेसिन क्या होता है, मैं बार बार यही बोल रहा हूं आपको, एंडोरिक और एक्सोरिक बेसिन। एंडोरिक बेसिन क्या होता है, जहां सारी नदियां, नदी जो पानी है, सारा कैचमेंट एरिया का जो पानी है वो एक इनलैंड एरिया में आके स्टोर हो जाए, उसको एंडोरिक बोलते हैं। एक्सोरिक मतलब समुद्र में चला जाए, ठीक है। तो ये एक बेसिकली एंडोरिक सिस्टम है दोस्तों। It does not flow out, पानी बाहर नहीं जाता। इसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, पानी अंदर ही स्टोर होता है और इसकी वजह से फिर इवेपोरेशन ज़्यादा होता है और उसी की वजह से एफर्मल लेक यहाँ पे बन जाती है। एफर्मल मतलब बहुत अल्पकालीन झील जो है, बहुत कम समय की लेक जो है यहाँ पे बनती है। ये ऐसी छोटी छोटी लेक होती हैं क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यहाँ रेगुलर बारिश तो होती नहीं है, तो यहाँ पे क्या होता है टेम्परेरी एक लेक टाइप का बन जाता है, बट बाद में वो पानी इवेपोरेट हो जाता है, पानी की सैलिनिटी भी ज़्यादा होती है। तो हुआ क्या यहाँ पे दोस्तों, अगस्त, यहाँ पे देख रहे हो आप, ये पाँच जुलाई का, अगस्त में यहाँ पे एक हरिकेन आता है, जैसे हमारे यहाँ साइक्लोन होता है ऐसे ही एक हरिकेन आता है दोस्तों जिसका नाम था हिलेरी।
उससे यार काफ़ी भयंकर मात्रा में यहाँ पे बारिश होती है काफ़ी अच्छे एरिया में, ठीक है, और तब इसका जमनम होता है। In initial expectation the lake did not completely evaporate. लोग सोच रहे थोड़े दिन में बारिश जो है बारिश आया ये बिल्कुल खत्म हो जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद फरवरी दो हज़ार चौदह के अंदर में फिर से एक भारी बारिश हुई और पावरफुल एटमॉस्फेरिक रिवर। अब ये जिसने नहीं देखी है दोस्तों, मैंने आपको बताया कि मेरा यहाँ पे यूट्यूब पे हमने एक शॉर्ट बनाया है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक रिवर के ऊपर। एटमॉस्फेरिक रिवर के ऊपर में हमने इंस्टा पे भी एक शॉर्ट डाला है, इंपॉर्टेंट है। नदी सम, पानी में नीचे बहती तो सुनी है, सोचो एटमॉस्फेरिक रिवर। तो यहाँ पे एक नदी आई थी, इस रिवर का नाम था आपका, ठीक है, पाइनएप्पल रिवर, ठीक है। पाइनएप्पल रिवर जो है उसकी वजह से यहाँ भारी बारिश होती है और उसी की वजह से पानी भर गया है दोस्तों। एक बार जाके वो शॉर्ट वीडियो देखना, ठीक है, मैंने बनाया हुआ है आप लोगों के लिए, जिसमें हमने बात की है दोस्तों एटमॉस्फेरिक रिवर की, ठीक है। और उसी की वजह से दोस्तों यहाँ पानी भर गया और ये पानी अभी यहाँ पे जमा हुआ है, एक लेक टाइप का सिस्टम यहाँ पे बना हुआ है। थोड़ा डेथ वैली के बारे में बात करते हैं। डेथ वैली जो होता है दोस्तों ये कहाँ पर है? ये साउथ ईस्टर्न कैलिफोर्निया और या कहो यूनाइटेड स्टेट के अंदर में लोकेटेड है। It lies near the border between the Great Basin and the आपका मुजावर डेजर्ट, उसके बीच में है, यहाँ पे वहां स्थित है। इसकी लोकेशन की वजह से दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, जो बारिश है वो ब्लॉक हो जाती है सराउंड में, क्योंकि माउंटेन है, और उसी की वजह से जो डेथ वैली है it become extremely arid, बहुत सूखी बन जाती है। ये क्यों जाना जाता है इसको दोस्तों, मैंने बताया it is basically known for its lowest, hottest और driest portion on the North America. हम मानते हैं कि ये नॉर्थ अमेरिका का सबसे हॉटेस्ट, गर्म, सबसे सूखा भाग है दोस्तों, और अपने एक्सट्रीम टेम्परेचर और एरिड कंडीशन के लिए इसे जाना जाता है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई? बताइए कमेंट बॉक्स में, समझ में आ गई? आगे बढ़ जाऊं? अरे बता दो यार एक बार, इतने बच्चे हो, जवाब तो दो कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए, पता है आपको, ऐसे एकदम से बाढ़ आ जानी चाहिए मैं जब आपसे पूछूं। आप लोग नाराज हो यार, मुझे लगता है बात ही नहीं कर रहे हो आजकल आप मेरे से। हैं भाई, क्या है भाई? चलिए आगे बढ़ें दोस्तों। अभी हमने प्रयास किया है कि शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से ना आपको एक विस्तृत और अच्छी जानकारी दी जाए, और उसी के लिए दोस्तों शॉर्ट पे हम बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। अभी बहुत जल्दी आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपको दूंगा ज्योग्राफी के ऊपर, जो इसी प्रकार से एनिमेटेड होंगी।
चलिए ये हो गया। अब बात करते हैं एक्सरसाइज दोस्ती। अभी आपने थोड़ा मालदीव के साथ दुश्मनी का तो सुना ही होगा, अब थोड़ा दोस्ती का भी सुन लो यार। भारत और मालदीव अच्छे दोस्त थे, ये तो अभी जो मोइजू मोइजू आ गए हैं वहां पे, वो बिना मतलब में चाइना की गोदी में बैठ रहे हैं। इससे पहले ना दोस्तों हमारी और मालदीव के जो कोस्ट गार्ड है उनकी एक एक्सरसाइज होती थी जिसको हम एक्सरसाइज दोस्ती कहते थे। इंडिया और मालदीव के कोस्ट गार्ड की जो जो हमारे कोस्ट है उनकी रक्षा करते हैं, क्योंकि हमारा नेबर है मालदीव यार। अब दोस्तों क्या हुआ है, थोड़े दिनों के बाद श्रीलंका ने भी कहा हम भी ज्वाइन करेंगे, तो वो भी। अब ये एक्सरसाइज दो साल में एक बार होती है और इसी एक्सरसाइज का एक एडिशन जो है अभी हो रहा है, ठीक है। तो ट्राइलेटरल मतलब इंडिया, मालदीव और किसकी दोस्तों आपका श्रीलंका की ट्राइलेटरल एक्सरसाइज दोस्ती सोलह, सोलहवीं एक्सरसाइज है दोस्तों, ये अभी चल गई। और आपको पता है अभी मालदीव के अंदर में किस प्रकार के सिक्योरिटी कंसर्न है, बट फिर भी एक्सरसाइज जो है दोस्तों वो शुरू हो गई है, ठीक है। इंडिया और श्रीलंका के कोस्ट गार्ड शिप जो है मालदीव पहुंच गए हैं trilateral coast guard exercise Dosti सोलह में भाग लेने के लिए, ठीक है, पहुंच गए। इंडियन देखो इंडियन कोस्ट गार्ड का शिप है और ये पहुंच गए हैं कि भाई हम आ गए हैं, चलो। ट्राइलेटरल कोस्ट गार्ड सर्विस जो है इसमें मैंने बताया श्रीलंका, मालदीव और जो है इंडिया तीनों शामिल है। बाइनियली होती है, मतलब दो साल के अंदर में ये एक बार होती है दोस्तों, आपका द्विवार्षिक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुई थी इंडिया मालदीव के बीच में, बाद में श्रीलंका बोला मैं भी खेल लूंगा दो हज़ार बारह में, हमने कहा भाई तुम भी आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। उद्देश्य क्या है दोस्तों इसका, ठीक है, मान के चलो इंडियन ओशन के अंदर कोई अचानक से घटना हो जाए, सी एक्सीडेंट हो जाए वहां पे, या सी में पोल्यूशन ज्यादा हो जाए, या ऑयल स्पिल हो जाए, तो ऐसी अवस्था के अंदर में दोस्तों ये इमीडिएट रिस्पॉन्स कर पाए मिलके। ये जो एक्सरसाइज है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, टू स्ट्रेंथन the friendship, दोस्ती को बढ़ाना, म्यूचुअल ऑपरेशन कैपेबिलिटी को एनहांस करना, इंटरऑपरेटिबिलिटी को बढ़ाना, ये उसका उद्देश्य जो हर एक्सरसाइज का होता है दोस्तों। दोस्ती सोलह जो है वो सोलहवां एडिशन है, मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ठीक है। और इस बार इसमें एक ऑब्जर्वर स्टेट भी है, बांग्लादेश। प्राइमरी जो इनका एम है वो क्या है, आपस में रिश्तों को मजबूत करना, ठीक है। इंडिया से कौन भाग ले रहा है ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ दोस्ती सोलह जो है, दोस्ती क्या है वो पूछा जा सकता है। डन, समझ में आया दोस्तों आपको सब सभी को बताइए। गाइज फिर से कह रहा हूं प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कर दो, लाइक कर दो, लाइक कर दो। चलिए तो ये सेशन आज का हमारा दोस्तों हम समाप्त करते हैं और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप में से जो भी जिनको भरोसा है दोस्तों हमारी क्वालिटी पे, जिनको भरोसा है दोस्तों, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे कई सारे बैचेज हैं, अभी हमारा EduRathi ऐप के ऊपर में बैच चल रहा है उसका प्रीलिम्स का, तो ये हमारा नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हो दोस्तों, हमारे साथ जुड़ सकते हो। हमारी ऐप है EduRathi ऐप, इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके सुबह मॉर्निंग में नौ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक आप बातचीत कर सकते हो। हमारे कई सारे बैच चल रहे हैं, जैसे geography optional, sociology optional, ethics, integrity, aptitude, ये सारे बैच में आप एनरोल कर सकते हो। अलग अलग बैच है, आपके पास ऑप्शन है, चाहे आप बैच में एनरोल करो अपने आप को या आप हमारी ऐप का एक एनुअल सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, मतलब एक साल के लिए पच्चीस हज़ार दो, सारा काम समाप्त। दो साल के लिए पैंतीस हज़ार दो, जितने भी कोर्स हैं सब आपको कराए जाएंगे। You can access all those courses, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, रिक्वेस्ट करूंगा आपसे please follow this, T dot M E slash Sumit Rathi official, इसको आप क्या कर सकते हैं, फॉलो कीजिए। ये हमारा मोबाइल नंबर है, हमारी ऐप है दोस्तों, कहाँ पर गूगल प्ले स्टोर के ऊपर मिल जाएगी, और उसके अलावा ये हमारी वेबसाइट है जिस पे आपको कनेक्ट करना है, ठीक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का लेक्चर आपको पसंद आया। अगर पसंद आया दोस्तों तो एक प्यारा सा कमेंट, ज़्यादा कुछ नहीं मांग रहे आपसे ज़मीन जायदाद, एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट, एक कमेंट आपको करना है वीडियो में, that's it, ठीक है। इतनी मैं आपसे उम्मीद रख सकता हूं दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा और बाकी दोस्तों को भी कनेक्ट।